अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my JahanArasKitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Mutton Nihari की रेसिपी लेकर आई हूं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही खुशबूदार और मज़ेदार का Mutton Nihari बनकर तैयार होता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Mutton Nihari बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो मटन ले लिया है, जिसमें मैंने गोश्त भी लिया है और साथ ही नल्ली का भी इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर जो है ना, अब मैं डाल देती हूँ दो चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ Nihari Masala. घर का बनाया हुआ Nihari Masala है। आप चाहें तो यहाँ पर किसी भी ब्रांड का Nihari Masala इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घर का बनाया हुआ निहारी मसाले का जो खुशबू है ना, बहुत ही अच्छा आता है। इसकी रेसिपी मैंने पहले भी अपलोड कर दी है, अगर आपने नहीं देखा है रेसिपी की लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आप चाहें तो देख सकते हैं, या फिर फुल रेसिपी मैं इस वीडियो के साथ एंड में लगा दूँगी, आप चाहें तो वहाँ पर भी देख सकते हैं। वीडियो को एंड तक वॉच करेंगे, आपको रेसिपी मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो है घर का बनाया हुआ चार से पाँच बड़ा चम्मच मैं Nihari Masala ऐड कर देती हूँ। इस मसाले में मैंने नमक भी ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ 50 ml के करीब Refined oil. स्टोव को ऑन कर लेना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर अब हमें मटन को मसाले के साथ अच्छी तरह से भून लेना है, जब तक मसाले से तेल ना छोड़ने लगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाले से तेल छोड़ने लगा है। अब हमें यहाँ पर एक लीटर पानी ऐड कर देना है। मटन को हमें गलाना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर तीन से चार हुई आने तक हम इसे पका लेंगे। उसके बाद हमें फ्लेम लो कर लेना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तब पर हमारा मटन जो है अच्छी तरह से गल जाएगा। Nihari का जो मटन है ज़्यादा गला हुआ हो तो ज़्यादा मज़ेदार का लगता है खाने में। तो यहाँ पर प्रेशर खुद ब खुद रिलीज़ हो चुका है और मटन अच्छी तरह से गल भी चुका है। यहाँ पर हम चम्मच चलाने से पहले सबसे पहले हम रोगन जो है यानी ऊपर का तरी जो है तेल हम उसे निकाल देंगे, ताकि जब हम Nihari को सर्व करें इस तेल को ऊपर डालकर सर्व करें। और अब हमें यहाँ पर आटा भी डालना है, जिसकी वजह से इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पर मैं मटन को तोड़ के दिखा देती हूँ। इस तरह से परफेक्टली बिल्कुल गला हुआ आपको मटन गला लेना है, पका देना है। अब मैंने यहाँ पर दो चम्मच ले लिया है गेहूं का आटा। आप चाहें तो यहाँ पर मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका बिल्कुल एक स्लरी तैयार करेंगे, जिसे हमें यहाँ पर Nihari में डालना है। इस तरह से आपको छान कर डाल देना है ताकि कोई भी लम्स ना रहे। जब आप इस तरह से स्लरी ऐड करें, फ्लेम लो कर लें और साथ ही फ़ौरन आपको इस तरह से चम्मच चला लेना है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक गिलास पानी। इसी के साथ थोड़ा सा नमक भी डाल दूँगी। नमक यहाँ पर चख कर डाल दें, क्योंकि हमने निहारी मसाले में नमक ऐड किया हुआ है। तो सभी चीज़ों को मिलाने के बाद स्टोव के लो फ्लेम पर हम इसे पंद्रह मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर जो है ना पंद्रह मिनट हो चुका है। स्लरी डालने के बाद मैंने मटन को पका लिया है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है जुलियन में कटा हुआ अदरक, यानी मैंने एक इंच को जुलियन में कट कर लिया है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर डाल देती हूँ, बाद में मैं तड़के में इस्तेमाल करूँगी। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच बारीक कटा हुआ हरी मिर्च।
इसे अच्छी तरह से मिला लें। स्टोव के लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसे पकने के लिए छोड़ दें। जब तक हमारा मटन पक रहा है तब तक हम स्पेशल तड़का बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने 100 ml ले लिया है Refined oil. जब तेल गर्म हो जाएगा एक बड़े साइज़ का प्याज ले लें, जिसे आपको बिल्कुल पतला बारीक काट लेना है और हाई फ्लेम पर हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। जैसे ही हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा मैं यहाँ पर जुलियन में कटा हुआ अदरक ऐड कर दूंगी और साथ ही हरी मिर्च बारीक काट कर भी हमें यहाँ पर ऐड कर देना है। दोनों का जो है ना फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है तड़के में। थोड़ी देर के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। दो मिनट के लिए अदरक को मैंने प्याज के साथ फ्राई कर लिया है। अब हमें क्या करना है, स्टोव को ऑफ कर लेना है। अब मैं यहाँ पर डाल दूंगी एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और हमारा तड़का बिल्कुल बनकर तैयार है। तो चलिए इसे हमें डाल देना है मटन पर। तो यहाँ पर जो है ना मटन को भी पकते हुए तकरीबन पाँच से छः मिनट हो चुका है और अब हमें क्या करना है, स्टोव को ऑफ कर लेना है। स्टोव ऑफ करने के बाद हमने जो तड़का तैयार किया है उसे हमें यहाँ पर ऐड कर देना है और अच्छी तरह से हम मिला लेंगे Nihari के साथ। उसके बाद हमारा स्पेशल Nihari बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। बारीक कटा हुआ हरा धनिया यहाँ पर ऐड कर दें। बहुत ही खुशबूदार और मज़ेदार का Mutton Nihari बनकर तैयार होता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। इस रेसिपी को बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही मज़ेदार का है। आप इसे चाहें तो रोटी पराठे के साथ खा सकते हैं या फिर पूरी के साथ भी खा सकते हैं। सर्व करने के पहले ऊपर अगर थोड़ा सा नींबू निचोड़ कर खाएंगे तो ज़्यादा मज़ेदार का लगेगा खाने में। तो यहाँ पर हमारा Mutton Nihari बिल्कुल बनकर तैयार है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Mutton Nihari की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़। तो Nihari Masala बनाने के लिए सबसे पहले हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है देख लेते हैं। खड़े मसालों में हमें लेना है एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच लेना है साबुत सौंफ, एक छोटी चम्मच शाहजीरा, आधी चम्मच साबुत जीरा, दस छोटी इलायची, एक चम्मच लेना है काली मिर्च और यहाँ पर मैंने लिया है पिपली। बहुत ही खुशबूदार रहता है इस पिपली में, तो इस तरह से आपको किसी भी किराने दुकान पर मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। मैंने यहाँ पर दो पिपली का जो स्लाइस है मैंने वही लिया है। और साथ ही हमें लेना है यहाँ पर हाफ इंच का दालचीनी का टुकड़ा और छोटा सा हमें लेना है जायफल। एक जायफल का आपको सिर्फ छोटा सा लेना है जायफल। और साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है एक छोटी चम्मच से भी कम कबाब चीनी। साबुत काली मिर्च की तरह रहता है लेकिन उसमें छोटा सा इस तरह से दुम रहता है, उसे कबाब चीनी बोलते हैं। तो इसी तरह से हमें लेना है छोटा सा जायत्री, एक स्टार फूल यानी बदियान का फूल लेना है, एक छोटा सा हमें सौंठ लेना है, सूखा अदरक 10 ग्राम हमको लेना है खस की जड़, बहुत ही खुशबू रहता है इसमें, दो चम्मच पत्थर की फूल लेना है और साथ ही दो चम्मच हमें लेना है सूखा रोज़ पेटल्स, गुलाब का हमें सूखा पत्ता लेना है। तो इन सभी खड़े मसालों को चटनी के जार पर डालकर हम इसका फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। बहुत ही खुशबूदार मसाला बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने फाइन पाउडर तैयार कर लिया है सभी मसाले का। अब मैं इसे एक बर्तन पर निकाल देती हूँ।
और साथ ही हमें यहाँ पर डाल देना है कुछ पाउडर मसाले, क्योंकि मैं यहाँ पर बिल्कुल मार्केट जैसा Nihari Masala तैयार कर रही हूँ बनाकर। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूँगी, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हमें लेना है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे क्या है ना, कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Nihari Masala Powder घर का बनाया हुआ बहुत ही मज़ेदार का है, बहुत ही खुशबूदार का है।